Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study. So आज चल रही है प्रैक्टिस क्लास हमारी क्लास एलेवेंथ की। सबसे पहला एक क्वेश्चन है, इसके पहले ठीक एक क्वेश्चन हमने पहले भी कराया है प्रैक्टिस क्लास में। क्वेश्चन पढ़ते हैं, देखिए क्या कह रहा है कि the sum of the two numbers is ten times of their geometric mean, show that the number are in the ratio five plus two root six upon five minus two root six. तो हमको दिया गया है रेशियो, रेशियो फाइंड करना है उन नंबर्स का, और कंडीशन क्या दी गई है कि जो सम है नंबर्स का वो टेन टाइम्स है उसके ज्योमेट्रिक मीन के। तो आप जानते हैं कि ज्योमेट्रिक मीन दो नंबर्स अगर आपके पास ए एंड बी हैं तो उनका ज्योमेट्रिक मीन क्या होता है, अंडर रूट ए बी होता है कि नहीं होता?
हाँ sir.
If you have two numbers then उनका geometric mean G M equals to under root A B. Clear?
हाँ सर।
तो ये क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है बेटा आपके पास में कि जो नंबर्स हैं उनका जो सम है वो उनके ज्योमेट्रिक मीन का टेन टाइम्स है। So A plus B equal to ten times of under root A B. Clear कि नॉट क्लियर? बोलिए।
हाँ सर।
हाँ, अब आप ए प्लस बी टेन को two into five root A B लिख सकते हैं, टू फाइव जा टेन।
हाँ सर।
अब ए प्लस बी अपॉन में टू ले जाइए तो कितना बन जाएगा, five Root A B.
फाइव, हाँ, five hundred root A B.
Okay, देखो ध्यान से, कई बार ये question arithmetic mean upon geometric mean के रेशियो से आ जाता है।
हाँ सर, टू।
तो देखिए ध्यान से, ये एक्चुअली ये अर्थमेटिक मीन बन चुका है क्योंकि A plus B by two क्या होता है, ए एम होता है। होता है कि नहीं होता?
हम्म।
तो ये A M upon G M के रेशियो से भी ये क्वेश्चन आपको आ सकता है, तैयार रहिए इस चीज़ के लिए। तो ये देखिए ए एम हो गया और रूट ए बी को नीचे ले आएँगे तो क्या बन जाएगा, जी एम। मतलब एक तरीके से ये ए एम और जी एम यानी अर्थमेटिक मीन और ज्योमेट्रिक मीन का ही रेशियो यहाँ पे लिखा हुआ है और किस फॉर्म में आ चुका है, फाइव अपॉन वन। अब मैंने क्या किया, इसके बाद कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दिया। तो A plus B plus two root A B upon A plus B minus two root A B equals to five plus one upon five minus one. तो ये क्या बन जाएगा, under root A square plus under root B square plus two under root A under root B.
sir.
हाँ बेटा बोलिए।
सर एक चीज सर समझ नहीं आया, वो जीएम और एएम कहाँ से आया था?
बेटा वो मैंने अलग से बताया है कि ध्यान से देखो तुम, ये क्या है, ये अर्थमेटिक मीन है ना, A plus B by two, और ये जो नीचे आ रहा है ज्योमेट्रिक मीन है
हाँ हाँ हाँ। अ, ओके सर।
जो रूट रूट। तो इसी क्वेश्चन को ए एम और जी एम के रेशियो को भी बना करके दिया जा सकता है ये क्वेश्चन, समझ गए ना?
अच्छा ठीक सर।
मतलब यही क्वेश्चन यदि यहाँ से शुरू होता तो क्वेश्चन क्या कहता कि the ratio of A M and G M is five ratio one, then find the ratio of the number, जो हमने पिछले क्वेश्चन में किया था पिछले क्लास में, उसमें ए एम और जी एम का रेशियो था।
ठीक है?
हाँ सर। हाँ सर।
तो फ़िलहाल यहाँ पर क्या कह दिया? The sum of the two number is ten times of geometric mean. तो ठीक है, स्ट्रक्चर आपने बना ली है, उसके हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। क्लियर?
हाँ सर।
तो अब इसके बाद आपने कंपोडेंडो डिविडेंडो लगा दिया है, तो फिर स्क्वायर कर देंगे, सॉरी स्क्वायर नहीं करेंगे, ए को रूट ए का स्क्वायर, बी को रूट बी का square plus two root A B और नीचे भी इस इस तरीके का। क्या बेटा ये under root A plus under root B का होल स्क्वायर का स्ट्रक्चर है ऊपर, और नीचे under root A minus under root B का होल स्क्वायर है, equal to five plus one componendo dividendo से, क्योंकि नीचे अपॉन वन था तो ऊपर ऐड हो गया, नीचे सब्ट्रैक्ट हो गया, six by four three by two cancel हो गया।
हम्म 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 हम्म। ए माइनस बी हाँ सर हाँ हाँ। वहाँ six by four four हाँ थ्री बाई हाँ सर हाँ सर।
ठीक है, अब स्क्वायर हटा देंगे तो रूट लग जाएगा, वो A plus B upon A minus B equal to under root three by two. Clear?
हाँ सर।
अब ए बाई बी का रेशियो निकालना है तो अगेन कंपोडेंडो डिविडेंडो लगा दीजिए, तो रूट बी से रूट बी कैंसिल हो गया, इधर नीचे सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो रूट ए से root A cancel, so it will be two root A upon two root B equal to root three plus two root two upon root three minus root two, A under root A upon under root B equal to root three plus root two upon root three minus root two.
हम्म हम्म यस। एक बार ऊपर माइनस।
अब स्क्वायरिंग कर दीजिए दोनों तरफ का, तो रूट से स्क्वायर हट जाएगा और A square plus B square plus two A B और A square plus B square minus two A B, so root A का स्क्वायर ए, रूट बी का square B, five plus two root six upon five minus two root six.
सर
बोलिए बेटा।
सर क- ये कॉम्पिटेटिव डिपेंडेंट ये कैसे मतलब क्या होता था सर ये मतलब जो माइनस में होता है वो प्लस में अंडर रूट लेके वैसा?
नहीं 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 नहीं, डिनोमिनेटर को एक बार ऊपर प्लस करना है और एक बार नीचे माइनस करना है। जैसे यहाँ पे देखिए रूट ए, ये देखिए यहाँ पे क्या था, यहाँ पे ए प्लस बी था अपॉन नीचे क्या था टू रूट ए बी, तो टू रूट ए बी को ऊपर एक बार प्लस करना और टू रूट ए बी को नीचे माइनस करना।
ऊपर प्लस और नीचे। हम्म। टू रूट है।
ठीक है,
सर तो एक वो क्या चीज होती है सर जिसमें जैसे नीचे प्लस में होता है one under root plus one हो गया अंडर रूट वन हो गया तो उसमें ऊपर में एक बार माइनस करते थे और नीचे में भी माइनस करते थे।
हाँ वो रेशनलाइजेशन होता है, वो रूट के लिए।
रेशनलाइजेशन अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ ये कंपोडेंडो डिविडेंडो है, इसका स्ट्रक्चर मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए जैसे आपके पास लिखा हुआ है A upon B equal to C upon D, तो यदि आप यहाँ पे अप्लाई करते हैं तो लिखेंगे अप्लाइंग कंपोडेंडो एंड डिविडेंडो।
हाँ सर।
तो अगर ये अप्लाई करते हैं बेटा तो क्या सीन बनेगा, A plus B upon A minus B. देखो ऊपर वाले से ही नीचे वाले को एक बार प्लस करना और नीचे वाले को एक बार माइनस करना, equal to C plus D upon C minus D.
minus अच्छा सर।
Clear बेटा,
हाँ सर।
बन जाएगा ना?
बी प्लस डी हाँ सर।
ओके चलिए, तो बेटा ये इस तरीके से हो जाएगा और आप लगा करके फाइनल आपका आंसर आ चुका है A upon B equal to five plus two root six upon five minus two root six. Clear बेटा, कोई दिक्कत इसमें?
हाँ सर। नहीं सर समझ गया।
चलिए तो इसको अभी आप कर लीजिएगा, ठीक है।
हाँ सर।
फाइव प्लस टू। अब देखिए इसके और वाला जो क्वेश्चन है वो मैंने आपको करवाया है, तो आप मुझे ये करके देंगे अभी। ये देखिए क्वेश्चन है, if A and B are the root of the equation x square minus three x plus p equal to zero and C and D are the root of the equation x square minus twelve x plus q equal to zero, where a comma b comma c comma d are form a G P, then show that q plus p upon q minus p equal to seventeen ratio fifteen. आपको याद है मैंने आपको कराया है, तो ये आप मुझे पूरा करके देंगे, ठीक है?
हाँ हाँ हाँ। कर करता हूँ सर।
क्लियर कि not clear?
हाँ सर क्लियर है।
लास्ट क्वेश्चन भी देख लेते हैं, कुछ खास नहीं है, बहुत ही इजी है। ये देखिए क्वेश्चन लास्ट में क्या है, इतना बड़ा क्वेश्चन मगर है एकदम फालतू क्वेश्चन। देखिए क्या कहा जा रहा है यहाँ पे क्वेश्चन में।
कमिटी
क्वेश्चन में ये कहा जा रहा है कि a selection committee wants to select a national team in a sports group of six girls. बेटा लड़कियाँ कितनी हैं और लड़के कितने हैं, एंड एट, एट बॉयज़।
छः। आठ।
तो मैंने यहाँ पे अलग से लिख दिया कि भैया सिक्स गर्ल्स हैं और एट बॉयज़ हैं।
यस।
ये देखिए total there are six girls and total there are eight boys.
Eight बॉयज।
Clear बेटा?
हाँ sir.
Okay. In how many ways five children are to be selected, मतलब टोटल पाँच को सिलेक्ट करना है, पाँच को सिलेक्ट करना है।
पाँच बच्चे हाँ सर।
Such that team must follow the condition. Answer the following question. Find the number of ways for selecting two girls three boys. बेटा गर्ल्स कितनी होनी चाहिए और लड़-, लड़के कितने?
दो। तीन।
हाँ तो गर्ल्स टोटल कितनी है?
छः में से सी टू।
छः में से दो, सिक्स सी टू। बोलो मल्टीप्लाई आएगा कि प्लस आएगा?
छः में से दो इंटू हाँ सर ए आठ में से तीन हो जाएगा एट सी थ्री।
हाँ एट सी थ्री, तो six C two multiply by eight C three. Clear?
Eight C three. हाँ सर एट।
हाँ मल्टीप्लाई होगा कि प्लस होगा?
मल्टीप्लाई होगा ना?
मल्टीप्लाई, क्योंकि क्वेश्चन में पार्ट हो रहा है एंड, हाँ है ना, दो और तीन पाँच बनाने, पाँच तभी बनेगा जब टोटल हो जाएँगे, है ना।
क्योंकि एंड बोला है। हाँ। हाँ सर। दोनों दोनों में हाँ सर।
हाँ नेक्स्ट, जब स्टेप में काम पूरा होता है तो मल्टीप्लाई। अब देखिए find the number of ways for selecting one girl and four boys.
हाँ sir.
तो one girl how many ways?
ये भी तो sir six C one हो जाएगा और चार में भी eight C four.
Six C one, and four boys how many ways?
Eight C.
Eight C four. Solve कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। क्लियर?
हाँ सर।
एक क्वेश्चन और है, find the number of ways such that there is no girl in selected five children. कोई लड़की नहीं है।
सर बहुत सर सिक्स सी जीरो कोई भी नहीं होगा।
Six C zero multiply by eight C five, and you know six C zero equal to one, one multiply by eight C five, so answer would be eight C five exactly बन जाएगा।
eight C five. पाँच के पाँच लड़के। one हो जाता है हाँ और eight C five. Eight C five. Yes sir. हाँ सर।
चलिए, तो ये आपका पेपर यहाँ पे फिनिश हो जाता है।
सर प्लस कब होता है प्लस कब होता है?
बेटा जब और होता है, जब चॉइस आपके पास एक ही काम की कई चॉइस होती हैं, एक ही, हाँ हाँ वो भी हो सकता है, और दूसरी चीज़ एक ही काम की कई चॉइस हो आपकी, तब प्लस लगता है।
टू गर्ल्स और थ्री बॉयज। अगर मा- और में से प्लस होता है ये? अच्छा ठीक है।
जैसे एग्जांपल देखो, ठीक है, अ,
यस सर।
जैसे मान लो कि तुम जो है किसी पार्टी में जाते हो, ओके?
हाँ सर।
तुम किसी पार्टी में या क्लास में मॉनिटर सेलेक्ट करना है, तुम्हारी क्लास में टोटल पचास बच्चे हैं, ओके?
हाँ सर।
पचास में कोई एक मॉनिटर सेलेक्ट करना है और या तो वो गर्ल्स हो सकती है या वो बॉयज़ हो सकता है, समझ में आ गया?
हाँ सर।
गर्ल्स टोटल ट्वेंटी हैं और बॉयज़ थर्टी हैं, ठीक है बेटा?
Yes sir yes.
काम पूरा तब होगा जब मॉनिटर सेलेक्ट हो जाएगा, मतलब जैसे ही मॉनिटर सेलेक्ट होता है तो हम मान लेंगे कि काम पूरा हो गया है। क्लियर कि नॉट क्लियर?
Yes sir.
एक मॉनिटर सेलेक्ट करना है तो दो तरीके हैं हो सकते हैं इस काम को करने के। देखिए, हाँ, तो total ways to select one person या वन मॉनिटर, आइदर बेटा या तो लड़कियों में से सेलेक्ट होगा ट्वेंटी सी वन।
फिफ्टी अच्छा हाँ।
भाई अगर तुमने सेलेक्ट कर लिया तो काम तो पूरा हो गया ना, क्योंकि सेलेक्ट एक ही बंदे को करना था, बोलो हाँ ना।
हाँ सर। हाँ हाँ हाँ।
तो एक तरीका तो ये है, और, और यानी कि प्लस, प्लस बॉयज में से एक मॉनिटर सेलेक्ट हो सकता है थर्टी सी वन।
और यानी प्लस थर्टी सी वन
तो बेटा यहाँ पे भी काम पूरा है और यहाँ पे भी काम पूरा है, समझ में आ गया?
पूरा। Yes sir.
तो इस आंसर ऐसा आ जाएगा twenty C one plus thirty C one.
Twenty plus thirty.
Clear हो गया?
हाँ सर।
कोई दिक्कत?
नहीं सर।
हाँ, अगर इसी क्वेश्चन को कहा जाए कि दो मॉनिटर सेलेक्ट करने हैं, है ना, दो मॉनिटर सेलेक्ट करने हैं, बोथ बॉयज और बोथ गर्ल, ठीक है ना।
हाँ सर। Yes sir.
क्वेश्चन क्या आ गया, you have to select two monitor और कंडीशन है बोथ बॉयज और बोथ गर्ल, मतलब दोनों केसेस में काम आपका पूरा है।
बोथ गर्ल।
दोनों लड़के सेलेक्ट हो गए तो दोनों मॉनिटर बनेंगे और दोनों लड़कियां सेलेक्ट हो गई तो दोनों मॉनिटर बनेगी। क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ सर।
चलिए तो देखिए, अगर मैं लड़कियों में से सिलेक्ट करता हूं monitor Twenty C to, काम पूरा हो गया, काम पूरा हो गया, प्लस लगा दो।
twenty C to. हाँ।
लड़के से दो monitor thirty C two, बस ये है बेटा answer.
Plus thirty C
Clear?
Yes sir.
But यदि क्वेश्चन में कह दे कि two boys and two girls, देखो एंड मतलब काम पूरा कब होगा, जब दोनों सेलेक्ट कर लोगे, two boys and two girls, बोलो क्लियर?
सब मतलब इंटू में दोनों सिलेक्ट कर लेंगे। हाँ सर।
तो ट्वेंटी सी टू गर्ल्स हो गई, एंड है, एंड यानी और लड़के भी चाहिए हैं, तो into thirty C two.
इंटू थर्टी सी टू हाँ सर।
Clear कि नॉट क्लियर?
हाँ सर।
हाँ, तो एंड में जो होता है बाउंडेशन होता है, है ना, उसमें बाउंडेशन नहीं होता।
हाँ सर।
क्लियर हो गया बेटा?
Yes sir.
चलिए, तो ये आपको अब करके दिखाना है मुझे सारे क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन।